हेलो भाई, नमस्कार, मैं डीपीआर आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आप कैसे हैं? मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पीएम मोदी जी को एक बहुत बड़ी, मतलब कहना चाहिए कि एक सदमा लगा है, बहुत बड़ी हार ही मान लीजिए कि जो 400 पार का नारा लग रहा था अब उसमें 300 पार भी नहीं हो पाया। देखिए, इसका मतलब ये हुआ है कि जो उन्होंने सोचा था वो नहीं हो पाया। आरएलडी को लेके साथ वो किसान वर्ग को साथ ले लेंगे या फिर जाट समाज को साथ ले लेंगे, ऐसा कुछ हो नहीं पाया। फिर भी जो थे किसान या जाट थे, वे सभी क्षत्रिय जो थे, वे सभी फिर भी साइकिल के साथ कूद पड़े। अब इसमें एक कूदने का कारण कई सारे हो सकते हैं, लेकिन कुछ लोग अगर हम अपनी तरफ से देखें तो यहाँ पर क्या कमियाँ हुई हैं। जो फौजी समाज है, जो रिटायर पेंशनर्स हैं, उनके कई कारण हो सकते हैं। अब देखिए, ये यहाँ पर एक अल्टीमेट दिया है और देखिए अगर यही रवैया रहा तो आगे फिर और फसाद बन सकता है। सबसे पहला रीज़न मैं बताऊंगा आपको कि 18 महीने का arrear बहुत बड़ा मुद्दा बना है, जिसका विपक्ष ने पुरजोर समर्थन किया था और कहा था हम आए तो हम आपको देंगे। इसके बाद में पुरानी pension व्यवस्था को बलहा बहाल न करना, ओपीएस को लागू न कर पाना, ये एक बहुत बड़ा कारण बना है यहाँ पर मोदी जी की, मतलब कहना चाहिए कि कम सीटों का आना। पुरानी pension अगर बहाल हो जाती है तो फिर दोबारा से यहाँ पर वो अड़ियर रवैया जो है उसको अगर बदल लेते हैं तो यहाँ पर फिर उनको पूर्ण समर्थन मिल सकता है। ये video बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको अगर कोई भी बंदा देख लेगा जो भी भाजपा से जुड़ा हुआ है तो शायद इस चीज़ पर अमल ज़रूर करेगा। आठवें वेतन आयोग को लेकर कोई भी कमेटी गठन न करना, ये एक बड़ा कारण हो सकता है। अग्निवीर योजना बनी फसाद की जड़। जैसा कि आप लोग जानते हो कि चार साल की नौकरी में युवा क्या करेगा, अब वो को कन्फ्यूज़न तो रहेगा ना कि मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ, ये क्या होगा, फिर इसके बाद क्या होगा, तो वो एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। और जो भी युवा हैं वो इस वजह से बीजेपी से रुष्ट हुए हैं। रेलवे किराए में 50 परसेंट की छूट, कोरोना के पहले सीनियर सिटीज़न को रेलवे किराए में 50 परसेंट की छूट दी जाती थी, लेकिन कोरोना के बाद सभी pension को, सीनियर सिटीज़न को केंद्र सरकार से मांग करी, बार बार डिमांड करी, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ भी नहीं मिला। इसी का खामियाजा केंद्र सरकार को भुगतना पड़ रहा है। कम्यूटेशन बहाली 12 साल करने की मांग, जैसा कि आप लोग जानते हो कि 15 साल से घटाकर नियम के अनुसार अब बारह साल कर देनी चाहिए, क्योंकि वो समय अलग था जब पंद्रह पर पंद्रह साल तक कटती थी कम्यूटेशन। लेकिन अभी यहाँ पर जो समय है, जो जो जिस तरीके से जीडीपी है, जिस तरीके से ब्याज दर हैं, उस तरीके से बारह साल में ही कम्यूटेशन बंद हो जाना चाहिए। पैंसठ साल से मिले अतिरिक्त pension, क्योंकि व्यक्तियों का औसतन जो एवरेज आयु का है वो अब सौ साल नहीं है, इस बात को समझ लो। व्यक्ति साठ, पैंसठ, सत्तर तक लास्ट जी रहा है, इसके बाद ख़त्म कहानी, और फिर मिल मिल क्या रहा है अस्सी साल के बाद दे रहे हो आप लोग, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए पैंसठ साल से यहाँ पर अतिरिक्त pension लागू की जाए। OROP में दूर नहीं की गई विसंगतियाँ, बहुत संगठन चले, लोगों ने दो दो तीन तीन साल तक अड़े रहे, धूप गर्मी बरसात सब में, लेकिन क्या नतीजा हुआ? ये नतीजा हुआ कि वहाँ पर कोई भी केंद्र सरकार के कानों पर जूं नहीं रेंगती है। इसका इसका ही कारण है कि बीजेपी मैच्योरिटी, जो भी मेजॉरिटी है, उसमें नहीं आ पा रही है। और देखिए, अभी तो ये अल्टीमेट दिया गया है कि आप लोग अभी भी सुधर जाइए, क्योंकि देखिए कुछ अच्छे लोग हैं जो कि ये सोचते हैं कि भाई सरकार तो हिंदुत्व की है, बीजेपी की है, भारत के हितैषी सरकार है, भारतीय सरकार है, तो क्यों ना इसको थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा इसको आ, समझाया जाए इस तरीके से, थोड़ी सी वोट की चोट दी जाए, तो वो वोट की चोट दे दी गई है। अब मैं बस यही कहूँगा सबसे हाथ जोड़ के कि देखिए ये जो एटीट्यूड है ना, ये एटीट्यूड जो होता है वो हर जगह काम नहीं करता है। आप इसको एक चीज़ समझ लीजिए कि इसको रवैये को बदलना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये जो रवैया है ना, वो जो अड़ियल रवैया है वो हर समय नहीं चलता है। और मोदी जी, मैं तो यही कहूँगा कि आप एक अच्छे नेता हैं, बहुत बढ़िया आप सहनशील पुरुष हैं और इन चीज़ों को आप लोग सब समझते हैं। आप सबका विकास, सबका साथ, सबका साथ, सबका विकास का नारा न देकर आप लोग बस यही नारा दीजिए, जो साथ है उसका विकास होगा, तो तो ये संभव हो सकता है। लेकिन आप सबके विकास के चक्कर में अपनों के विकास को भूल रहे हो, अपनों का विकास रह रहा है। और जब जो आपके साथ खड़े हैं उनका विकास नहीं होगा तो वो भी आपके साथ से छूट जाएंगे ना। तो आप लोग सबके विकास के चक्कर में अपनों का विकास को मत खो, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। तो फ्रेंड्स, ये video दूर तक जानी चाहिए, इसलिए इसको शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। पहली बार आए हैं तो मैं ऐसी ही जानकारी आपके लिए लाते रहता हूँ। ये जो फैक्टर हैं मैंने आपको दिए हैं, ये फैक्टर बिल्कुल सीधे साधे हैं जो कि इस चीज़ से जुड़े हुए हैं। मिलता हूँ आपसे अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।